कई व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में इसकी चर्चा हो रही है, चाय दुकानों पे चर्चा हो रही है, कोचिंग संस्थानों के आगे ये चर्चा हो रही है कि 10 लाख में एग्जाम से एक रात पहले आंसर क्वेश्चन रटवाया जाएगा और एग्जाम सेंटर पे भी वो शिक्षा माफिया सेटर के लोग ही आपको पहुंचाएंगे, आपका मोबाइल उसी के पास जब्त रहेगा, आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जब्त रहेगा। तो इस तरह की बातें बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें बता रहे हैं, लेकिन आप जितने भी परीक्षार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, आप सबसे हम आग्रह करेंगे कि ऐसे दलालों, शिक्षा माफियाओं, सेटर के चक्कर में आप लोग बिल्कुल ना फंसे। इसलिए आप लोग ऐसे लोगों की जानकारी भी दीजिए कि जो दलाल, सेटर या स्टूडेंट्स इस तरह की बातें कर रहे हैं या इस तरह में संलिप्त हो रहे हैं। इस परीक्षा में अपनी मेहनत और ईमानदारी से शामिल होने जा रहे सभी परीक्षार्थियों को हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप अच्छे से परीक्षा दीजिए, सकारात्मक सोच के साथ परीक्षा दीजिए, बेफिक्र होकर एग्जाम दीजिए, इन सब चीज़ों से बचिए, लालच में मत फंसिए, किसी भी तरह के लालच में मत फंसिए, ईमानदारी से परीक्षा दीजिए। हाँ, हम BPSC और पुलिस प्रशासन, पूरे बिहार के पुलिस प्रशासन से भी हम आग्रह करते हैं कि इन सब चीज़ों पर नज़र रखी जाए और दलाल, शिक्षा माफिया, सेटरों पे कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं Dileep Kumar. दोस्तों, कल 15 मार्च को BPSC TRE 3 के क्लास 1 टू 5 और 6 टू 8 के लिए परीक्षा आयोजित होने जा रही है। इस परीक्षा में अपनी मेहनत और ईमानदारी से शामिल होने जा रहे सभी परीक्षार्थियों को हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप अच्छे से परीक्षा दीजिए, सकारात्मक सोच के साथ परीक्षा दीजिए और किसी भी तरह के लालच में मत फंसिए, किसी भी तरह के कदाचार से दूर रहिए, धांधली, सेटिंग, Paperleak या किसी भी अन्य तरह के कदाचार से बिल्कुल दूर रहिए, क्योंकि आप अगर किसी भी तरह के कदाचार में संलिप्त पाए गए तो 5 साल या उससे अधिक समय के लिए आप सभी परीक्षाओं से प्रतिबंधित कर दिए जाइएगा। आपकी बदनामी होगी वो तो अलग, साथ ही आप सभी तरह की परीक्षाओं से प्रतिबंधित कर दिए जाइएगा। तो इसलिए आप ईमानदारी से परीक्षा दीजिए और किसी भी तरह के लालच से बचिए, Paperleak, धांधली, सेटिंग या अन्य किसी भी तरह के कदाचार से बिल्कुल दूर रहिए और अपने आप पे भरोसा रखकर, अपनी ईमानदारी पर भरोसा रखकर, अपनी मेहनत पर भरोसा रखकर परीक्षा दीजिए और पूरी सकारात्मक सोच के साथ परीक्षा दीजिए। सीटें बहुत ज़्यादा है, आपका सिलेक्शन वैसे भी होगा। अगर आप किसी भी तरह से लालच में फंसिएगा, धांधली, सेटिंग या Paperleak में फंसिएगा तो आपका करियर तो बर्बाद होगा ही, आप जेल भी जा, जाइएगा और 5 साल या उससे अधिक समय के लिए आप प्रतिबंधित भी हो जाइएगा सभी परीक्षाओं से। और अभी 3-4 दिन से पूरे बिहार में लगभग हर जिले में ये बात जोर शोर से चल रही है। कई व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में इसकी चर्चा हो रही है, चाय दुकानों पे चर्चा हो रही है, कोचिंग संस्थानों के आगे ये चर्चा हो रही है कि 10 लाख में एग्जाम से एक रात पहले आंसर क्वेश्चन रटवाया जाएगा, यानी क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उसका आंसर रटवा दिया जाएगा। ऐसा दलालों के द्वारा, शिक्षा माफियाओं, सेटरों के द्वारा ऐसा प्रलोभन, लालच दिया जा रहा है और ये पूरे बिहार में चर्चा चल रही है पिछले 3-4 दिनों से। ये मेरे पास कई अभ्यर्थियों का फोन आया है जो ये बात हमें बता रहे हैं कि दलालों द्वारा, सेटरों द्वारा, शिक्षा माफियाओं द्वारा ये कहा जा रहा है कि परीक्षा से एक रात पहले आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उसका आंसर भी दे दिया जाएगा, मोबाइल जब्त कर लिया जाएगा, मोबाइल से किसी से बात नहीं करने दिया जाएगा और अपनी सुरक्षा में रखेंगे, होटल में, लॉज में या जहां भी रखे अभ्यर्थियों को रखेंगे और आंसर रटवाएंगे। और वो खुद सेटर जो है खुद अपने आदमी के द्वारा, अपने लोगों के द्वारा एग्जाम सेंटर तक परीक्षार्थी को पहुंचाएंगे, यानी कि जो पैसा देंगे, जो सेटिंग कराना चाहेंगे उसको एग्जाम सेंटर तक वो दलाल के आदमी पहुंचाएंगे। और एग्जाम में, एग्जाम से पहले आपको पैसा भी नहीं देना है, आपका सारा डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वो लोग ले रहे हैं। और एग्जाम देकर जब आप निकलिएगा, जब क्वेश्चन मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा, तब आपको एग्जाम के तुरंत बाद ढाई लाख रुपया देना है, कोई कह रहा है पाँच लाख रुपया देना है और कुछ दिन के बाद दस लाख रुपया पूरा कर देना है। यानी दस लाख से ग्यारह लाख, बारह लाख की चर्चा चल रही है कि दस से बारह लाख में आपको परीक्षा से पहले क्वेश्चन आंसर दे दिया जाएगा, आंसर रटवा दिया जाएगा। और ये किसी व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं आएगा, पर्सनली किसी को नहीं भेजा जाएगा, बल्कि होटल में रख के या कहीं और जगह पे रख के आपको एग्जाम से एक, एक दिन पहले रात में रटवाया जाएगा या एग्जाम के सुबह सुबह एकदम रटवा दिया जाएगा। और एग्जाम सेंटर पे भी वो शिक्षा माफिया सेटर के लोग ही आपको पहुंचाएंगे, आपका मोबाइल उसी के पास जब्त रहेगा, आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जब्त रहेगा। जब आप पैसा पूरा दे दीजिएगा एग्जाम के बाद, तब आपका डॉक्यूमेंट्स वापस किया जाएगा। तो इस तरह की बातें बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें बता रहे हैं, लेकिन आप जितने भी परीक्षार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, आप सबसे हम आग्रह करेंगे कि ऐसे दलालों, शिक्षा माफियाओं, सेटर के चक्कर में आप लोग बिल्कुल ना फंसे, क्योंकि 99% जो इस तरह के दलाल होते हैं, सेटर होते हैं, वो पैसा ठगने वाले होते हैं, फर्जी होते हैं। और अगर कोई स्टूडेंट, कोई परीक्षार्थी अगर इस तरह के लालच में फंसता है और वो अपना सेटिंग कराना चाहता है, तो सबसे बड़ा दोषी वो स्टूडेंट है, वो परीक्षार्थी है, जो धांधली सेटिंग करके Paperleak कराकर गलत तरीके से नौकरी पाना चाहता है। तो सबसे बड़ा अपराधी, सबसे बड़ा दोषी वो स्टूडेंट है। तो इसलिए आप लोग ऐसे लोगों की जानकारी भी दीजिए कि जो दलाल, सेटर या स्टूडेंट इस तरह की बातें कर रहे हैं या इस तरह में संलिप्त हो रहे हैं, इस तरह का काम करने जा रहे हैं, वैसे लोगों की जानकारी भी दीजिए। हमारे पास कुछ लोगों की जानकारी भी आई है जिसे हम BPSC को भी अवगत करा चुके हैं और पुलिस प्रशासन को भी अवगत करा चुके हैं, आर्थिक अपराध इकाई को भी हम अवगत करा चुके हैं। तो आप लोग बेफिक्र होकर एग्जाम दीजिए, इन सब चीज़ों से बचिए, लालच में मत फंसिए, किसी भी तरह के लालच में मत फंसिए, ईमानदारी से परीक्षा दीजिए। हाँ, अगर आपको कहीं भी गड़बड़ी की कोई सूचना मिलती है, किसी भी तरह की बात का पता चलता है, तो आप ज़रूर पुलिस को इन्फॉर्म कीजिए, पुलिस को सूचित कीजिए, आर्थिक अपराध इकाई पटना को सूचित कीजिए। आप डरिए बिल्कुल नहीं। अगर आपको कहीं भी किसी भी तरह की गड़बड़ी, Paperleak या धांधली सेटिंग या किसी भी तरह के कदाचार की बात पता चलती है, तो आप ज़रूर BPSC को, बिहार सरकार का जो साइबर सेल है, आर्थिक अपराध इकाई, उसको आप सूचित कीजिए, आप पुलिस को सूचित कीजिए। आप डरिए बिल्कुल नहीं, क्योंकि आप जब सही है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। हमारे पास पिछले तीन दिन से कई अभ्यर्थियों का फोन आया और हमें तरह तरह की जानकारी दे रहे हैं, जिसे हम BPSC को भी अवगत करा चुके हैं, पुलिस प्रशासन को भी अवगत करा चुके हैं, आर्थिक अपराध इकाई को भी अवगत करा चुके हैं। तो आप लोग निश्चिंत होकर बेखौफ तरीके से आप एग्जाम दीजिए, किसी भी तरह के अफवाह पे ध्यान मत दीजिए। हाँ, और अगर कहीं कुछ गड़बड़ी होती है तो हम लोगों को फिर चुप भी नहीं रहना है, कहीं भी अगर किसी तरह की गड़बड़ी होती है। हालांकि BPSC में हमने जब बात किया तो उन लोगों का कहना है कि हमारी व्यवस्था ऐसी है कि जिसमें Paperleak होना संभव नहीं लग रहा है, तो हम, हमें थोड़ा विश्वास करना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो BPSC में पिछले डेढ़ साल से जो भी परीक्षाएं हुई है उसका Paperleak किसी का नहीं हुआ है। तो इसलिए अभी भरोसा रखिए, Paperleak जैसी संभावना नहीं लगती है। लेकिन फिर भी अगर कहीं कुछ गड़बड़ी होती है तो उसको छुपाना भी नहीं है, बिल्कुल उसके खिलाफ हम लोगों को मिलजुल कर लड़ना है। तो आप लोग सभी पूरी सकारात्मक सोच के साथ परीक्षा दीजिए, अफवाहों से दूर रहिए और कहीं भी किसी भी तरह की गड़बड़ी की बात आपको पता चले तो जरूर आप हमें भी बताइए, पुलिस को भी बताइए। धन्यवाद, जय हिंद। और साथ ही हम BPSC और पुलिस प्रशासन, पूरे बिहार के पुलिस प्रशासन से भी हम आग्रह करते हैं कि इन सब चीज़ों पे नज़र रखी जाए और दलाल, शिक्षा माफिया, सेटरों पे कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए, ताकि इन लोगों का इतना जो मनोबल बढ़ा हुआ है वो मनोबल इन लोगों का गिरे और इन लोगों को पकड़ कर जेल के अंदर बंद किया जाए। धन्यवाद, जय हिंद।